Hi hello guys, welcome back to my channel. और आपकी स्कूल अगर चालू हो गई है और आपकी स्कूल चालू होना बाकी है तो ये हैक, ये वीडियो आपके लिए होने वाला है 100% हेल्पफुल, क्योंकि आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कौन से थिंग स्कूल के लिए आपको कैरी करने हैं, कौन से थिंग आपको नहीं कैरी करने हैं, आप टिप्स और ट्रिक्स कैसे फॉलो करने हैं, मतलब आप कोई भी नई चीज बाय करते हो तो कैसे टिप्स आपको फॉलो करने हैं, कैसे आपको हाफ प्राइस में आप सब बाय कर सकते हो, और many more things is included in this video. So do watch the video to end. Make sure that you like the video, subscribe to my channel and share this video with all of your friends. No matter what, कोई 8 में हो, 9th में, 10th में हो, 11, 12, सभी के लिए ये वीडियो होने वाला है बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल। तो let's get started with our today's video. Number 1, तो आप स्कूल में जब भी जाते हो, स्कूल की आप जब ऐसे स्टेशनरी की शॉपिंग के लिए जाते हो, सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है वो होती है बैग। मतलब आपका सैक होता है जिसमें आप आपके सभी बुक्स, नोटबुक्स कैरी करते हो। तो ये ट्रिक आपके लिए होने वाली बहुत ही यूजफुल, क्योंकि एज ए स्टूडेंट हमारी एक मेंटालिटी होती है कि we want a new bag for every year. अभी 9th 8th 10th standard वाले स्टूडेंट अलग होते हैं, बट छोटे बच्चों की तो ये मेंटालिटी होती है, इवन बड़े बच्चों की भी होती है। तो आपको जब भी कोई भी बैग खरीदना है, बाय करना है, तो मेक श्योर that आपको वो 500 से लेके 1000 की रेंज में बाय करना है। क्यों? क्योंकि आप एक साल यूज करने वाले हो, बैग चेंज करने वाले हो, और बैग लेते टाइम आप ये देखना कंफर्टेबल हो बैग आपके लिए। बैकपैक जब कैरी करती हूँ तो उसमें सभी बुक्स, नोटबुक्स और एक फाइल फोल्डर या प्रोजेक्ट फाइल उसमें बैठ रही है कि नहीं। बहुत छोटा भी नहीं लेना है, बहुत बड़ा भी नहीं लेना है। आपको प्रोडक्ट्स कहाँ से बाय करने हैं, अफोर्डेबल प्रोडक्ट की लिस्ट मैं यहाँ पे दे दूंगी, वो वीडियो के एंड में देख लेना। बहुत अफोर्डेबल प्राइस में आपको ये मिल जाएंगे, ऑनलाइन भी और ऑफलाइन स्टोर्स में भी। तो बैकपैक बाय करते टाइम बहुत बड़ा नहीं लेना है, बहुत छोटा नहीं लेना है। 500 से लेके 1000 के रेंज में आप ये बाय कर सकते हो किसी भी ऑनलाइन या ऑफलाइन स्टोर से। नंबर 2, आप कोई भी स्टैंडर्ड में जब जाते हो तो आपको बुक्स बाय करनी रहती है। मतलब I am talking about the books. आपके जो सब्जेक्ट वाइज बुक्स होती है, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, मैथ, साइंस, उसके बुक्स आपको लेने रहते हैं। तो बहुत सारे स्टूडेंट ये गलती करते हैं कि स्कूल चालू होने से पहले स्टोर में जाएंगे, फटाफट new book of set, digest, question bank सब लेके आएंगे, बोर्ड्स के हो या नॉर्मल हो, आप लेके आओगे। ये गलती आपको नहीं करनी है। आप ये सेम चीज हाफ प्राइस में कर सकते हो। कैसे? आपके बुक स्टोर पे जाओ, जो बुक स्टोर में आप आपके घर के पेपर्स वगैरह बेचते हो, पुराने बुक रद्दी में बेच देते हो, उस बुक स्टोर में जाओ और उस बुक स्टोर में आपको बताना है आप कौन से स्टैंडर्ड में हो, वो आपको प्रॉपर बुक सेट आपका दे देंगे।
हाफ अ प्राइस में। अगर आप उनके पास कोई बुक अवेलेबल नहीं हो तो वो आपको 2-3 दिन में भी अवेलेबल करके दे देंगे। एक 1 और 2 वीक बिफोर आपको जाना है, वो बुक आपको सभी बुक्स हाफ अ प्राइस में मिलने वाले। आपको रिटर्न भी कर सकते हो और फिर से आपको पैसे मिल सकते हैं, फिर से आपको मनी बैक मिल सकता है। तो make sure that book store में जाओ फटाफट और बुक का सेट एक ले लो, वो भी हाफ प्राइस में। नंबर 3, तो आपके बुक्स हो गए, अभी नोटबुक के बारे में बात करेंगे। नोटबुक लेते टाइम ये ध्यान रखना है कौन सी भी बड़ी वाली, बड़े ब्रांड वाली, एकदम अच्छी वाली 1 to 2 dozen का सेट लाके रखते रहो। अभी आपके स्कूल से मिल रही हो तो बहुत ही अच्छा है, बट बहुत सारे लोगों को स्कूल से नहीं मिलता है तो they want to buy that. So basically आप जब भी कोई नोटबुक बाय करते हो तो 6 to 7 आपको कैरी करनी है अकॉर्डिंग टू your subject. मेरी लाइन मार्क कर लो, हर एक सब्जेक्ट के लिए डिफरेंट बुक बनाओ। आपके प्रेजेंटेशन, बुक रिप्रेजेंटेशन के बहुत ज्यादा मार्क होते हैं, इम्पैक्ट करते हैं असाइनमेंट के। मैं ये नहीं बोल रही वाली को लोड बढ़ाओ, आपको बहुत सारे बुक्स कैरी करो, नहीं, बिल्कुल भी नहीं। हर एक सब्जेक्ट के लिए एक करो, बट अगर आपके हिस्ट्री ज्योग्राफी उसके लिए कंबाइन कर दो, हाफ और half history geography, maths 2 maths 1 के लिए कर सकते हो, साइंस 1 साइंस 2 के लिए कर सकते हो। अगर आप एक ही बुक में सभी लिखने वाले हो तो ये चैप्टर हिंदी का है, ये मराठी का है, ये हिस्ट्री का है, बाद में मैथ्स आ रहा है, आप जम्बल्ड हो जाओगे और ऑन the exam के टाइम आपके पास कोई नोट्स नहीं होंगे। तो नोट्स के लिए आपको ये ट्रिक बहुत ज्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो अभी आते हैं हम फोर्थ टिप, वो भी स्टेशनरी की टिप पे। स्टेशनरी में आपको क्या लगता है? Pen, pencil, highlighter, geometry box, pouch, सब कुछ लगता है। ये एक ही बात में मैं बताने वाली हूँ कैसे करना है। हाईलाइटर आप जब लेते हो तो बहुत सारे बच्चे हाईलाइटर का एक बॉक्स ले लेते हैं, कोई जरूरत नहीं है। आप एक हाईलाइटर भी सिंगल यूनिट ले सकते हो आपके स्टेशनरी शॉप से, 20 to 25 rupees में आपको मिल जाएगा। अगर आपको बॉक्स लेना है तो आप वो भी ले सकते हो। स्टिकी नोट्स आपको कैरी करने हैं, स्टिकी नोट्स का बहुत ज्यादा हेल्प होगा। आप जहाँ पे स्टडी है, आप स्टडी टेबल है, स्टडी एरिया है, वहां पे चिपका सकते हो कौन से चैप्टर बाकी है, कल का होमवर्क क्या है, ये भी याद रहेगा। Geometry box, yes, geometry box is a very important thing क्योंकि आपको कंस्ट्रक्शन के लिए लगता है, राउंडर, कंपास बॉक्स, एवरीथिंग लगता है। तो एक तो आप ऐसा वाला नॉर्मल बॉक्स एक बाय करो और वो अपने साथ कैरी करो, या आपको इंडिविजुअली सब कुछ बाय करना है तो वो करो, बट वो अलग और सेपरेट पाउच में रखो। क्यों? एक नॉर्मल पाउच आता है 20 से 25 रुपए में, उसमें आप वो कैरी कर सकते हो, because अगर आप सेम सभी पाउच में कैरी करते हो, पेन, पेंसिल, राउंडर, शार्पनर, तो बहुत बार ये होता है पेंसिल पेन, मार्क्स पेन खराब हो जाता है, उसके मार्क्स उस पर आ जाते हैं और कंस्ट्रक्शन में मेजरमेंट गलत हो सकते हैं। तो ज्योमेट्री बॉक्स के लिए अलग पाउच कैरी करो, नॉर्मल अलग पाउच कैरी करो। पेंसिल, स्केल, ये तो आपका नॉर्मल है, वो आप नॉर्मल शॉप से भी ले सकते हो। फैंसी चीजें बिल्कुल भी मत लो, लाइट वाला पेन, फैंसी वाला पेन, महंगे वाले पेन बिल्कुल भी मत लो। रेनॉल्ड्स का पेन ले सकते हो आप, ट्रामेक्स यूज कर सकते हो। बॉल पेन लेना है तो यूज एंड थ्रो वाला लो, पिन पॉइंट पेन लो। ये सब बहुत सारे पेन जो बहुत अफोर्डेबल आते हैं, 10 से 12 रुपए में। आप रिफिल भी कर सकते हो, रिफिल डाल के।
मैं रेनॉल्ड्स का पेन यूज करती थी, Trimax is also nice, use and throw अगर बॉल पेन करना है वो भी अच्छा है। इंक पेन शायद मैं नहीं यूज करती थी आफ्टर my 6th standard, तो इंक पेन की सजेशन मैं आपको दूंगी नहीं। उसके बाद आता है सबसे इंपॉर्टेंट थिंग, आपका राइटिंग पैड। राइटिंग पैड जब आप खरीदते हो, बहुत बच्चों के पास होता है, अभी आप छोटे बच्चे नहीं हो कि आपको कार्टून वाला लेना है, आप नॉर्मल राइटिंग पैड कैरी कर सकते हो। बोर्ड्स के लिए आपके राइटिंग पैड जेई नीट सभी एग्जाम के लिए चेक होते हैं, तो ट्रांसपेरेंट वाला एक राइटिंग पैड आता है 100 to 120 rupees की रेंज में, ऑनलाइन भी मिल जाएगा, वो आप फटाफट ले लो। Because क्या होता है, ट्रांसपेरेंट पे आप कुछ लिख नहीं सकते, बहुत सारे बच्चे लिखते हैं फिर वो मिसबिहेव हो जाता है, कॉपी हो जाती है। ट्रांसपेरेंट राइटिंग पैड ले लो, बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है आपकी स्टेशनरी में। तो ये हो गया हमारे स्टेशनरी के हैक्स। तो नंबर 5 पे आता है हमारा tiffin box, water bottle and what things you need to carry. तो बेसिकली आप ये बोलोगे कि ये हैक है क्या? यस है। मैंने बहुत सारे बच्चों को देखा है कुछ भी मतलब लिटरली फैंसी वाला टिफिन बॉक्स, कार्टून वाला tiffin box, sipper bottle carry करते हैं। तो वो बॉटल अगर 250 ml की है, 300 ml की है, तो उतना वाटर आपकी बॉडी के लिए सफिशिएंट है पूरे दिन के लिए? नहीं। तो 1 लीटर वाला एक normal basic water bottle carry करो, 50 to 60 rupees में आपको मिल जाता है। स्टील बॉटल भी आप कैरी कर सकते हो, वन टाइम इन्वेस्टमेंट है पर बहुत सारा आपको चलने वाला है। Steel bottle, then copper bottle is also fancy, but copper bottle अगर आप लेते हो तो उसके बेनिफिट्स भी अच्छे हैं, तो कॉपर बॉटल भी आप ट्राई कर सकते हो। टिफिन बॉक्स कैरी करो तो सेक्शन वाला करो, 3 सेक्शन के अलग अलग डब्बे वाला आता है, उसमें आप आपकी नॉर्मल जो खाना है वो कैरी कर सकते हो, एक में आप अपने स्नैक्स कैरी कर सकते हो, because बहुत टाइम के लिए हमें एक स्कूल में या एक टाइम स्पेंड करना होता है, तो उसके लिए आपको प्रॉपर हाइड्रेटेड रहना और अच्छा खाना खाना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आज के वीडियो में मैंने आपको एक बेसिक आइडिया दी कौन कौन सी चीजें आपको लेनी है, फैंसी चीजें नहीं लेनी है। जो भी आप खरीद रहे हो, जो भी आपकी इसेंशियल स्टेशनरी है, बहुत लोगों को लगती है इसेंशियल स्टेशनरी, स्टेपलर लगता है, पिन्स लगते हैं, but make sure that you are buying it in very good price, because आप बहुत प्राइसी चीजें लेते हैं तो यूज ही नहीं होने वाला है। फैंसी चीजें मत लो, कंफर्टेबल हो उसके साथ लो। हमेशा पेन यूज जो आप करते हो वही नेक्स्ट सेमेस्टर के लिए, नेक्स्ट ईयर के लिए बाय करो, because नहीं ये पेन अच्छा लग रहा है इसमें एक मंथ यूज करूंगा उसके बाद मैं नेक्स्ट पेन यूज करूंगा, नहीं। आप कंफर्टेबल हो उस पेन के साथ तो सालों साल भी आप वो पेन यूज कर सकते हो, उससे हैंड राइटिंग इंप्रूव होगी, स्पीड इंप्रूव होगा, सब कुछ होगा। स्केल, पेंसिल, पेपर वो तो आप नॉर्मल बाय कर सकते हो, उसमें मेरा कोई नहीं है। बट आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट टिप मैं अभी देने वाली हूँ लास्ट में, जो आपको बहुत यूजफुल होने वाली है। एक छोटी डायरी कैरी करो। एक आप लाइक नॉर्मल एक 100 to 200 pages की एक नॉर्मल डायरी आती है वो कैरी करो। रोज के रिमाइंडर्स, what to do, टू do list बनाओ कि कौन से सब्जेक्ट की आपको पढ़ाई करनी है, कौन से सब्जेक्ट बाकी है, क्या सिलेबस है, बहुत हेल्पफुल होगा। मैंने खुद ने ट्राई किया है। तो ये थी हमारी आज स्कूल हैक, स्कूल थिंग्स है जो आपको कैरी करनी है। बेसिक थिंग्स मैंने आपको बताया। अगर आपको कोई भी क्वेरी हो इस रिलेटेड तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे पूछ सकते हो। मैं 101% आपके कमेंट्स पढ़ूंगी और उसका आंसर देने का ट्राई करूंगी। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you so much for watching.